ये प्रोजेक्ट डॉट जेएस ये हमारी JavaScript फ़ाइल है। मेन हमें जो करना था वो हम यही बनाना था। हमें जो यहाँ करेंगे वो हमारा टारगेट था। ये तो ज़रूरी इसलिए था कि इसी पे करेंगे काम। तो अब हमें इसको भी अटैच करना है, ठीक? तो अब इसको कैसे अटैच करें? स्क्रिप्ट टैग से अटैच करेंगे। स्क्रिप्ट का सोर्स बताना पड़ेगा हमको कि सोर्स क्या है। हमने कहा प्रोजेक्ट डॉट जेएस। अब ये अटैच हुई है कि नहीं, पहले तो ये चेक करना है। तो मैंने कहा यहाँ लिखो अलर्ट, यहाँ करो यस। अब चला करके देख लेते हैं, अगर ये अलर्ट आ गया तो यस, काम हो गया मेरा, यानी कि JavaScript अटैच हो गई है। ठीक, अब आगे चलते हैं। ठीक, अलर्ट किया हमने यस, यानी कि ये श्योरिटी तो हो गई कि हाँ ये फाइल चल रही है। एक साथ में पॉइंट बताता चलता हूँ, यहाँ पे मान लीजिए यहाँ यस आ गया है। कभी कभी ऐसा होता है ना कि मैं उसके बाद से चेंज करता चला जाता हूँ, नीचे मैं अपना कोड लिखता जा रहा हूँ, लिखता जा रहा हूँ, और फिर चलाता हूँ और मैं देखता हूँ मेरा कोड इफेक्ट नहीं डाल रहा है, और मैं आकर के पागल हुआ जाता हूँ, जल्दी जल्दी ये चेंज कर रहा हूँ, वो चेंज कर रहा हूँ, सब चेंज किए जा रहा हूँ। और जब जब मैं देखना चाह रहा हूँ कि अरे यार अलर्ट हो रहा है, पेज चल रहा है कि नहीं, तो अलर्ट यस करता हूँ आकर के, और यहाँ जब रिफ्रेश करता हूँ तो अलर्ट यस कर देता है ये, बाकी ये कुछ नहीं कर रहा होता है। तो दरअसल जरूरी नहीं है कि हमेशा गलती आपकी ही हो, कभी कभी ये कैशे में रख लेता है, सर्वर की उस हिट को कैशे में रख लेता है और उस टाइम पर ये उस कैशे से उठा लेता है, तो आप बाकी जो चीजें कर रहे हो वो इफेक्ट नहीं डालती हैं और ये यस वाला आपको दिखना शुरू हो जाता है। उस टाइम पे परेशान होने की कोई जरूरत नहीं है, आप कैशे क्लियर कीजिए, हमेशा अपने ऊपर शक करने की जरूरत नहीं है। चलिए, अब पहला काम तो मैं ये करूंगा ना कि मैं ये जितनी चीजें मैंने यहाँ लगा रखी है इन सबको मैं यहाँ फेच कर लूंगा, उन सबका रेफरेंस यहाँ पे अपने पास रख लूंगा। पहला काम तो मैं यही करूंगा। ठीक, तो ये एकदम स्टार्टिंग की जब आप क्लास देखेंगे JavaScript की वर्कशॉप, तो उस वक्त मैंने ये चीज बताई भी थी कि कैसे इनको उठा करके रखते हैं। एक तो मैं इसी चीज के लिए यहाँ पर ये क्लास के साथ साथ इनकी आईडी भी बनाना चाहता हूँ कि मैं आईडी भी बना दूं। मैं मैंने कहा ठीक है, क्लास तो है ही है, मैंने कहा आईडी भी बना देता हूँ। ID is equal to btn underscore, ठीक, ये क्या है, btn underscore add user, ये वाली क्या है, डिलीट यूजर, ये क्या है, मूव टू रेड, मैंने कहा मूव टू रेड, ये क्या है, मूव टू ग्रीन, मैंने कहा मूव टू ग्रीन। नेक्स्ट क्या है हमारे पास, मूव टू ब्लू।
नेक्स्ट क्या है हमारे पास? मूव टू येलो इनको मैंने आईडी दे दी, इन सबको बटन को। अब आ गया हमारा ये इनपुट बॉक्स इसकी आईडी है प्रो यूज़र कोई दिक्कत नहीं, इसके पास आईडी है। बाकी भी सबके पास अपनी अपनी आईडी है। तो अब मैं चलता हूँ यहाँ पर और आईडी से इन सारे एलिमेंट को गेट कर करके रख लेता हूँ। तो मैंने कहा ठीक है कॉन्स्ट ऊपर से स्टार्ट कर लेते हैं। ऊपर का मतलब यहाँ डिफ से, जैसे रेड ब्लॉक है, ठीक, यहीं से स्टार्ट कर लेते हैं कि const red block is equal to document dot get element by ID और उसकी आईडी आप यहाँ पर पास कर दीजिए रेड ब्लॉक ठीक, ऐसे ही ये बाकी के जो ब्लॉक्स हैं मेरे पास green block green block next क्या है मेरे पास? ब्लू ब्लॉक ब्लू ब्लॉक उसके बाद क्या है मेरे पास? येलो ब्लॉक तो ये मैंने रख लिया येलो ब्लॉक यानी कि रेड ब्लॉक से फेच किया, उसको मतलब वही नाम दे दिया है, ज़रूरी नहीं है, ये आपका वेरिएबल का नाम है, ठीक? आप इसका कुछ भी नाम रख सकते हैं। मैंने जानबूझ के सेम नाम रखा है ताकि मुझे ट्रैक करने में आसानी हो। वेरिएबल का नाम मीनिंगफुल होना चाहिए, ठीक? ये हो गए चारों वो ऊपर वाले ब्लॉक मेरे, जो मुझे दिख रहे हैं, ये चारों ब्लॉक हो गए मेरे। नेक्स्ट आता हूँ। अब क्या है? अब ये इनपुट बॉक्स है मेरा, ठीक? तो अब यही काम यहाँ पर मुझे इसके लिए भी करना पड़ेगा, ठीक? प्रो यूज़र है, मैंने कहा ठीक है const pro user is equal to document dot get element by ID pass कर दिया प्रो यूज़र। नेक्स्ट चार बटन है मेरे पास, पाँच बटन, छह बटन, ठीक? ये है बटन मेरे, मैंने कहा ठीक है, const button user is equal to document dot get element by id button user. Next ये डबल अंडरस्कोर आ गया, हटा दिया मैंने, बटन डिलीट यूज़र, ये बटन ऐड यूज़र था, अब बटन डिलीट यूज़र, मैंने कहा const button delete user is equal to document dot get element by id button delete user. Next क्या है? बटन मूव टू रेड, यानी अब ये दोनों हो गए, अब ये चार एक तरीके के हैं। Const button move to red is equal to document dot get element by id button move to red. फिर नेक्स्ट कौन सा है हमारे पास? बटन मूव टू ग्रीन। मैंने कहा ठीक है, const button move to green is equal to document dot get element by id button move to green. फिर नेक्स्ट कौन सा है मेरा? मूव टू ब्लू। मैंने कहा const move to blue is equal to document dot get element by id button move to blue. फिर नेक्स्ट कौन सा हमारे पास? Button move to yellow. Const button move to yellow is equal to document dot get element by id button move to yellow. Get element by id, get element by class name, कुछ भी बहुत से ऑप्शन है, सिलेक्शन एलिमेंट कुछ भी कर सकते हैं, बट आईडी मैं चूज कर रहा हूं क्योंकि सबसे अच्छा वे लगता है मुझे, यूनिकली एलिमेंट मिलता है आपको, तो आपको सोचना नहीं पड़ता है। ठीक, ये इतने हमने ये फेच कर लिए हैं। ठीक, एक आध इसमें से मैं चाहता हूं कि मैं प्रिंट करके देख लूं कि सही में आ रहा है कि नहीं आ रहा है, तो मैंने कहा ठीक है कंसोल डॉट लॉग कोई एक प्रिंट करके देख लेता हूं, बस मूव टू येलो को प्रिंट कर दे रहा हूँ। कंसोल खोल लेता हूँ और रिफ्रेश कर देता हूँ, तो बटन आ गया मूव टू येलो। ठीक, यानी कि ये काम कर रहा है, बेहतरीन चीज काम कर रहा है। तो अभी इतने तक तो कोई दिक्कत नहीं है। अब आते हैं इसके आगे की बात पे कि सबसे पहला क्या करेगा यूजर। यूजर जाएगा, यहाँ पर अपना कुछ नाम लिखेगा और कहेगा ऐड यूजर। मैं एक तो ये ऐड यूजर को ना क्रिएट यूजर कर देता हूँ, ज्यादा अच्छा, मतलब ठीक है ऐड यूजर भी ठीक है, ठीक है, ठीक है। ऐड यूजर पर क्लिक करेगा तो ये यूजर बन जाना चाहिए, पहले तो ये यूजर बनना चाहिए। तो एक लेबल बना लेते हैं, एक लेबल बना लेते हैं जिसका नाम अजहर सेट कर देते हैं। चलिए देखता हूँ कि क्या कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ से क्या चाहिए, सिर्फ ये नाम चाहिए अजहर, यहाँ पर लेबल पे लगा देंगे। इनपुट बॉक्स का इतना सा ही रोल होगा हमारे लिए। चलिए अब करके देखते हैं। तो अब क्या करना है, कब ऐड करना है नाम। नाम तो इसमें आ जाएगा, प्रो यूजर में अगर नाम आ जाएगा तो हम इस प्रो यूजर से नाम निकाल लेंगे, बट कब निकालेंगे नाम, सोचना है। जब ऐड यूजर पर क्लिक करूंगा, मैंने बटन दबाया और क्लिक, क्लिक किया मैंने, उस टाइम पे ये नाम फेच करके लाना है। तो सबसे पहले तो मुझे इसके क्लिक का एक कोई ना कोई एक इवेंट बनाना पड़ेगा। इसको क्या बोलते हैं, इवेंट। जब आप इस पर क्लिक कर रहे हैं तो एक इवेंट हो रहा है, क्या हो रहा है, क्लिक।
ठीक, ये क्लिक का इवेंट हुआ। इस क्लिक के इवेंट पर, इस क्लिक के इवेंट पर आपको एक लिसनर रखना पड़ेगा जो सुन रहा है, लिसनर होगा एक, ठीक। तो इस क्लिक के इवेंट पर एक लिसनर होगा। लिसनर क्या होता है? लिसनर कोई एक फंक्शन होगा जिसने, जिसमें आपने पहले से सारी बातें लिख रखी क्या करना है, बट कब करना है, जब बटन पर क्लिक हो। तो आप इस ऐड यूजर के एक क्लिक इवेंट पर एक फंक्शन ऐड कर देंगे। उस फंक्शन में हम क्या कोड लिखेंगे? उस फंक्शन में हम कोड लिखेंगे कि भैया इस इनपुट बॉक्स से जो ये नाम लिखा है इसको उठा के लाओ, तो वो अजहर उठा लाएगा। फिर मैं कहूँगा कि एक तुम लेबल बनाओ, तो वो एक लेबल बनाएगा। जैसे डॉक्यूमेंट से हम सारी चीजें कर रहे हैं, ऐसी बोलेंगे डॉक्यूमेंट डॉट क्रिएट एलिमेंट और उसमें लेबल पास कर देंगे, तो एक लेबल बना देगा। उस लेबल की जो HTML है वो हम ये अजहर सेट कर देंगे, तो वो यहाँ पे अजहर सेट कर देगा। और अब इस लेबल को उठा करके ले जाके हमें यहाँ लगा देना है। तो ये इतना काम मुझे एक फंक्शन में करना है, वो मैं इस क्लिक इवेंट के लिसनर पर करूंगा। और ऐसे ही ऐसे ही बाकी सारे के लिए भी काम करेंगे। तो हम यहाँ से ऐड यूजर से इस चीज को देखना स्टार्ट करेंगे। ठीक, चलिए कोड में चलते हैं और अपना ऐड यूजर का फंक्शन देखते हैं कि हमें।